एमपी के पचमढ़ी में नागद्वार स्वामी के दर्शन करने के लिए आप अगर जा रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। मैंने यह यात्रा तीन बार की है और इस बार भी यह यात्रा मैं पूरी करके आया हूँ। एक बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आ रही है nagdwar yatra के बारे में। क्या है पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। वीडियो चालू करने से पहले मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। नागद्वार स्वामी की यात्रा चालू हो चुकी है दोस्तों और यह यात्रा नागपंचमी तक चलेंगी, लेकिन पानी न आने के कारण यहाँ पर यात्रा पहले दो दिन बंद की गई थी। मात्र padamsheah तक ही लोगों को जाने दिया जा रहा था, लेकिन तीसरे दिन थोड़ी फार बारिश आने के कारण यात्रा को फिर से शुरू किया गया और तभी हम पहुंचे। हमने पूरी यात्रा की। नागद्वार की यात्रा हमने दो दिन में पूरी की और जैसे ही हम पचमढ़ी से अपने घर की तरफ चले उसके बाद एक खबर आई कि नागद्वार में पानी आना बंद हो चुका है, जिसके कारण लोगों को वापस भेजा जा रहा है। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, padamsheah तक भी आपको जाने दिया जाएगा तो वहाँ से दर्शन करके भी। पचमढ़ी में बहुत सारे स्पॉट है दोस्तों, या फिर छोटा महादेव, चौरागढ़, गरम कुंड, पांडव गुफा, गुप्त गंगा, यह सभी स्पॉट पे आप जाकर घूम सकते हो या फिर दर्शन कर सकते हो। नागद्वार में पानी आना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, क्योंकि गंदगी फैलती है जिसके कारण बीमारियां होते हैं, इसी कारण यात्रा को बंद किया जाता है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।